हेल दोस्तों आप देख रहे हैं इन्फोरमेसल कासेज आज हम बात करने वाले इंगलिज्ट ग्रामर यानि मोस्ट इंपोर्टेंट कुश्टन को डिसकस करने वाले हैं इस वीडियो में और प्रेक्रिस से टिया वण है तो आज से सुरू करेंगे और जानेंगे पूरे डिटे क्यों इस वीडियो के स्टाट करते हो और देखते हैं questions number one जो है क्या है तो यहाँ पर देख सकते हैं पहला है fill in the blanks with correct preposition preposition के सवाल को हम पहले discuss कर लेते हैं उसके बाद other सवाल को देखेंगे तो सबसे पहला जो सवाल है वहाँ पर देख सकते हैं क्या हो सकता है इसका राइट आंसर तो चलिए मैं आपको बतलाता हूं इसका जो राइट आंसर होगा ओप्शन नमबर दी होगा एट होगा चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल यहाँ पर देख सकते हैं दो नमबर सवाल है C has no compensation – me क्या हो सकता है आप्शन नमबर A है आइट बी है इन्टू C है फॉर और D है ओन तो इसके साथ क्या preparation लगेगा तो चलिए मैं आपको बतलाता हूं अप्शन नमबर इसका C हो जाएगा फॉर इसके साथ लगेगा चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल क्या है तो देखिए यहाँ पे तिन नमबर सवाल है डू नोट रॉन डैस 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 दन्यू फैशन अफ्शन नमबर A है आफ्टर बी है विफॉर और सी है फॉर और डी है फ्रॉम क्या हो सकता है इसका राइट आंसर चलिए मैं आपको बतला देता हूं जो इसका राइट आंसर हो हो अफ्शन नमबर A हो जाएगा आफ्टर चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल क्या है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह पी प्रॉजिशन का चोठा नमबर सवाल है दा पैसेंट डाइड डैस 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 को लिडा क्या हो सकता है इसका राइट तो यहाँ पे देख सकते हैं अप्शन नमबर A में दिया है by, B में दिया गया at और C में दिया गया from और D में दिया गया है off तो इसका जो राइट आंसर होगा हो अप्शन नमबर D हो जाएगा off हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल क्या हो सक लगता है इसका तो देखिए यहाँ पर देख सकते हैं यह पर प्रेशन का लाश्ट सवाल होगा पांच नमबर बी अवे अवेर डश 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 ड़ाग्स क्या होगा इसके साथ कौन सा प्रेशन लेगा ए में दिया गया of b में दिया गया after और C में दिया गया at और d में दिया गया है into तो क्या होगा इसका right answer तो इसके साथ be aware के साथ हमेशा लगता है off तो इसका जो right answer हो जाएगा option number a हो जाएगा off लगेगा चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल किस चीज़ से related है तो देखिए यहाँ पर अगला जो सवाल है वो लिखा गया है चुछ दो अप्रियेट synonyms for each of the flowing words यानि synonyms ढूंडना एक word दिया गया है इसमें चार option दिये गये हैं और एक उसका synonyms है तो चलिए देखते हैं इस सवाल को और सिक्स नंबर है स्टेडियस option नंबर ए है टायड बी है है वी और सी है बोरिंग और डी है लेवरियस क्या हो सकता है इसका राइट आंसर तो चलिए मैं आपको बतलाता है इसका जो राइट आंसर होगा टेडियस का synonyms होगा आपका option number D यानि लेवरियस होगा चलिए आगे बढ़ते हैं और बढ़ते हैं और देखते हैं अगला शवाल यहां पे सीविल का आपको synonyms बताना है यानि option number A में दिया गया है formal B में दिया गया है social और C में दिया गया polite और D में दिया गया lawful क्या हो सकता है इसका राइट आंसर तो चलिए मैं आपको बतला दूँ इसका जो राइट आंसर होगा वहगा polite यानि option number C इसका right answer हो जाएगा श्रीविल का polite हो जाएगा synonyms चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगरा शवाल यहां पे अभी हम लों synonyms के सवाल बना रहे हैं क्या हो जाएगा synonyms ए टॉक भी है फॉन सी है लॉफ और डी है श्लिप क्या हो सकता इसका राइट आंसर चलिए मैं आपको बतलाता हूं इसका जो राइट आंसर होगा वह अप्शन नमबर ए हो जाएगा टॉक इसका synonyms टॉक हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और द क्या हो सकते हैं इसका राइट आंसर होगा घॉलर क्या हो सकते हैं तो च्राइट चलिए अगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले शवाल ऍगेशन था जिरी चल रहा है नंबर द सवाल है तो गसा ऑंग decision Synonym बतलाना है क्या होगा ? Option number A दिए गए differ, B दिए गए vibrate, C दिए converge, D दिए गए combine क्या हो सकता है इसका right answer तो देखिए इसका right answer होगा होगा Option number A हो जाएगा D4 इसका right answer हो जाएगा इसका 10 का A हो जाएगा इसका right answer चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला for the words sentence given below यानि एक सब्द के लिए आप हिंदी में पढ़े होगे एक सब्द के लिए अनेक सब्द के लिए एक सब्द होता है जो एक इसका यहां पे सब्टिशूशन करना है यानि इसका जो मीनिंग बतलाना कौन सा हो सकता है इसमें से चलिए 11 नंबर है जो बीना किसी कंसल्टिंग के अपना रूल करता है और सासन करता है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला शवाल यहां पे देखिए बड़ा नंबर सवाल दिया गया है अलिस्ट अप बुक्स इज कॉल्ड ए दिया गया है कटलोग बी दिया गया कंट्रेक्ट सी दिया गया है बीलोग्राफी और डी दिया रिफ्रेंस क्या हो सकता है इसका राइट आंसर जरूर फटा फर बतलाईएगा चलिए मैं आपको बतला दूए इसका आंसर होगा अप्सन नंबर ए हो जाएगा केटलोग इसका राइट आंसर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल क्या है हम लोग का तेरा नंबर सवाल है one who loves own country क्या हो जाएगा कौन सा होगा इसका आंसर चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल और 14 नंबर सवाल है यहां पर one who lacks knowledge is called क्या हो सकता है इसका राइट आंसर ए फूल बी कनिंग और सी स्टूपीड और डी इग्नोरेंट क्या होगा इसका राइट अंसर जरूर बतलाए कमेंट बक्स में चलिए म आपको बतला देता हूं इसका जो राइट आंसर होगा इग्नोरेंट यानि जिसको knowledge की कमी होती है अज्ञानता जिसके पास होता है उसको इग्नोरेंट बोलते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल देखते हैं यहां पर next सवाल है हमारा 15 नंबर सवाल है yearly celebration of a date and event is called यानि साल बर के बाद जो celebration होता है मनाया जाता है उसको क्या बोलते है birthday anniversary या जिबली या century तो इसका जो राइट आंसर होगा आपको मालूम है anniversary बोला जाता है इसको यहीं इसका राइट आंसर हो जाएगा यानि 15 का भी राइट आंसर है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखी सही है यानि spelling correct है बाकी सब गलत है तो जो सही है उसको हम लोग चूज करेंगे one by one तो चलिए सोलर नंबर सवाल में यहां पे अपसान एट देख रहे हैं इसमें P I E C E है और यहां पे देख सकते हैं और इसमें A और C दोनों सेम है तो इसका जो देखिए यहां पे थ चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल यहां पे आपको एक एक्जामपल का सही spelling ढूड़ना है कौन सा हो सकता है A में देख सकते है E X E है तो नहीं होगा B में देखिए E X M P E L है तो नहीं होगा तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन नंबर आ A में गलत है कि यहां आई नहीं है और B में भी डवल यहां चाहे तो नहीं है और C में भी गलत है डवल M डवल टी और चाहे है तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन नंबर डी हो जाएगा चलिए उसके बाद हम लोग देख लेते हैं यहां पर 19 में ढूड़ना यहीं ए स्पहलेंगा है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहां पर फिलेज का spelling की दूढ़ते हैं तो nik об रड़्या गी बढ़ते हैं और देखते हैं वाल हम लोग छूज दक करेक टैन्स और वर्भ फिल इंद और आपको sentence के हिसाब से वर्ब वर्णे है इस सवाल में तो एक किस नमबर when I dash dash him last spoke to him इसका जो right answer हो जाएगा क्या हो जाएगा see या saw या will see तो इसका right answer हो जाएगा option number B इसका right answer हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल do whatever you dash dash proper तो इसका right answer क्या होगा to think या think या are think या style think तो इसका right answer हो जाएगा option number B हो जाएगा right answer think लगेगा इसमें चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल देखते हैं I told him why I dash dash that has done had done या have done या will done तो इसका right answer हो जाएगा option number B हो जाएगा had done होगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल देखते हैं 24 नमबर सवाल दिया गया I hope that you dash dash return soon क्या होगा इसका right answer तो शैल लगे गया या are लगेगा या would लगेगा या is लगेगा तो इसका right answer होगा 24 का option number C इसका right answer हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं लास्ट सवाल को 25 नमबर this is the place where Mohan क्या होगा live होगा या lives होगा या are यहाँ पे होना चाहिए था living होगा या is living होगा तो देखिए इसका right answer होगा वो option number B हो जाएगा lives होगा चलिए तो यह थे कुछ महत्पुन सवाल और बहुत ही easy सवाल थे इसके बाद जो set आने वाला इससे tough होगा और धीरे-धीरे हम लोग simple से complex की तरफ बढ़ेंगे और देखेंगे बहुत सारे जो सवाल पूशे जाते हैं English grammar से उसको हम लोग पहले discuss कर लेंगे उसके बाद हम लोग एक एक chapter wise जो भी है उसको discuss करेंगे चलिए इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर कीजेगा आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद